हलो फ्रेंड्स मैं रेनु चोबे बरोडा गुजराट से आज आपके सामने मोदी केर का वर्ल क्लास बहतरीन प्रोडक्ट रेंज लेके आई हूँ श्लोका रेंज का फेशल किट अब जैसा कि आप सब को पता है हर घर में आज फेशल नेसेसिटी ही हो गया है चाहें वो male member हूँ, female member हूँ, सब महीने में एक बार तो फेशल करी रहे हैं और अगर फेशल करने हम बाहर जाते हैं, normal शौप में भी अगर जाते हैं, पार्लर में जाते हैं 500 से तो स्टार्टी होता है और वही कोई अच्छे पार्लर में आप चले गए तो 1500 के उपर चला जाता है हमारा फेशल तो आज फेशल को करना जरूरी है तो आज मैं आपके सामने श्लोका रेंज का जो वर्ड ग्लास प्रोडक्ट है उसके कुछ प्रोडक्ट लाई हूं और घ टेकनीक भी बताऊंगी और यह प्रोडक्ट कितना आपको सस्ता पड़ेगा वो भी बताऊंगी तो चलिए हमारे पास यहां पर 6 प्रोडक्ट रखे हैं पहला जो स्टेप आता है हमारा हमेशा फेशल में आता है क्लिंजिंग करना चिक है तो आपको चेहरे को थोड़ा सा गीला कर लेना है हलका सा गीला कर लेना है जो हमारे पास मोरोकन अरगन ओयल क्लिंजर है इसको आपको डॉट डॉट करके चेहरे पर लगा देना है और उसके बाद उसको 5 से 10 मिनट तक मसाज करना है थोड़ा सा पानी और डालेंगे तो एक अच्छा लेदर फॉर्म हो अब इसको निकालिए स्वांज को थोड़ा सा गीला करिए या टिशू ले लीजिए उससे आप हलके हाथ से जब साफ करोगे तो आप देखो गया आपका टैनिंग भी रिमूव हो गया है सेकेंड स्टेप आता है टोनर अब टोनर क्यों यूज करना है जब आप मसाज करके क क्लिंजर, टोनर और मेकप रिमूवर है इसको लगाना कैसे है कॉटन को ले लीजिए थोड़ा सा वेट करिए उसमें टोनर डालिए और टाप टाप करके या थोड़ा सा हलके हाँ से वाइप करके आप निकाल दी तो देखेंगे कि उस कॉटन में भी आपको थोड़ी सी इं स्किन्स हो जाती है या थोड़ा से ब्लाक हेड है वाइट है या टानिंग है उसको रिमूव करने में हमारा स्क्रब बहुत अच्छा काम करता है तो आपको स्क्रब लेना है इसको भी डॉट डॉट करके लगाना है पूरे चेहरे और नेक पर और पान से दस मिनट तक हलके ह हाँ से फिंगर टिप से इसको आप मसाज करते हुए थोड़ा सा पानी आड़ करके अगर आप मसाज करते हुए करेंगे दस मिनट तक तो आप देखेंगे कि दी दिलिले आपके स्मूथ भी हो जाएगा फेस का सरफेस और दीले देद सकिन भी निकल जाएंगे जाएंग अब आपको इसको भी डॉट डट करके आपके पूरे चेहरे पर लगा देना है और इसको थोड़ा सा पानी लेकर मसाज करना है ताकि आपके स्किन को नरिश्मेंट प्रडान कर दे अब इसमें एक औप्शनल और है मैंने यहां पर टी-3 ओयल रखा है टी-3 ओयल क्यों लेना है टी-3 ओयल के जो प्रॉपर्टीज की अगर बात करूं एंटी-बैक्टिरियल है एंटी-वाइरल है एंटी-फंगल प्रॉपर्टीज है साथ में विटामिन इभी है अब यह क्या करेगा जब आप क्रीम का इस्तेमाल करते हो फेशल क्रीम में उसमें अगर आप 2-4 बुंद इसको डाल देते हो तो इसका पैनिट्रेटिंग पावर बढ़ा देगा और स्कीन के अंदर तक नरिश्मेंट प्रदान करेगा तो जहां भी अगर कोई स्कीन में कोई भी बैक्टिरियल या फंगल एफेक्ट्स है चीक है बहां भी यह काम कर रहा है और साथ में बहतरीन रिजल दे रहा है क्यों क्योंकि आपके स्किन को नरिश्मेंट भी दे रहा है तो आपको आप देखोगे सॉफ्ट स्मूथ फीलिंग आ जाएगी और यंग फीलिंग भी आएगी यह आपने 15 मिनट तक मसाज किया अच्छे से थोड़ा थोड़ा पाने आप मसाज करते जाएए फेस, नेक और बैक को लेकर और उसके बाद अपने स्पॉन से या टीशू पेपर से इसको वाइप कर दीजे अच्छे से वाइप करने के बाद आप हमारे पास यहाँ पर मैंने ग्लो पैक रखा है अच्छा एक और चीज बता दू कि हमारे पास जो बावल ले लीजे थोड़ा सा उसमें निकाल दिये ब्रश के हाथ से आप उसको पूरे चेहरे पर और नेक पर लगा के कम से कम 10 से 15 मिनट छोड़ दीजे और हमारे पास और भी हमारे पास पैक हैं जैसे पिंपल्स के लिए हैं डी टैन के लिए हैं या जिनके के लिए तो और भी वैराइटीज हैं तो जब आपका 15 मिनट हो जाता है तो लुक्यूम वाटर के साथ आप स्पॉन से अपने फेस पर से पैक निकाल दीजे अच्छे से जब निकाल देंगे आप देखोगे इंस्टेंट रेजर्ट की आपका टैनिंग भी निकल गया है डे तो घर बैठ कर अगर आप देखो तो आप बिफोर और आफ्टर का फोटो लेना बिल्कुल भी मत भूलिएगा क्योंकि वही आपको जज कराने में बताएगा कि आप पहले कैसे दिख रहे थे और विदिन 20 to 25 मिनट के बाद आप में क्या चेंज आया है तो यह जो हमारा पुरा अच्छा काम कर रहा है और इंस्टेंट ग्लो भी दे रहा है अब यह तो हो गया हमारा फेशल की बाद कैसे करना है क्या प्रॉडक्ट लेना है एक चीज याद रखिएगा इसके बाद आप सोप का इस्तमाल बिल्कुल मत करिएगा क्योंकि सोप हमको नहीं लगाना ह अब आजाते हैं कि हमारा जो कॉस्ट कितना पड़ेगा एक और चीज आपको बता दूं कि जो क्लिंजर है हमने जो फर्स टेप यूज किया वो क्लिंजर को आफ्टर फेशल आप उसको रेगुलर यूज करेंगे आज फेश वास तो जो आपका जो ग्लो आया है उसको वो मेंटेन रखेगा क्योंकि वो आपके स्किन के उपर बहुत अच्छा काम करता है अब कॉस्टिंग के बात करें कि रिजल्ट तो बहुत अच्छा आगया महिंगा होगा बिल्कुल भी नहीं क्लिंजर जो है अब मैं यहां आपको MRP बताऊंगी क्लिंजर जो है वो 445 का है स्क्रब आपका 219 का है टोनर 315 का है क्रीम 317 का है टी 3 ओयल 330 का है और जो ग्लो पैक है 224 का है तो टोटल अगर देखा जाए 1850 का है पर यहां पर आप्शनल में हम टोनर और टी 3 ओयल रख सकत किट का कॉस्ट आता है 1205 रुपिया अब यह 1205 में आप 25 फेशल कर सकते हैं घर बैठे अगर 1205 को डिवाइड बाइड बाइड 25 करते हैं तो आपका पर फेशल जो है वो 48 रुपीज का पढ़ रहा है can you imagine 48 रुपीज का फेशल वो भी इतना अच्छे रिजल के साथ और अग बोलते हो कि मुझे ये पूरा सेट लेना है तो 18 15 डिवाइड बाइड बाइड 25 करिए तो आपका पर फेशल 74 रुपीज का मिलता है अब यहां मैंने आपको MRP की बात की अगर आप इसी को रजिस्टर करके लेते हैं मेरे द्वारा रजिस्ट्रेशन फ्री है no hidden cost nothing तो यही आपको 15 to 20% discount में मिल जाएगा अब यह product उत्साहित तो बहुत होंगे आप तुरंट बोलेंगे मुझे call करना है तो आप मुझे direct call कर सकते हैं 98 981 835 85 पर तुरंट call करें और अपने product को book करें और discount rate में इन product को ले जाएए और तुरंट facial करें और अपने face को एक young and glowing look दीजिए thank you इसी तरह से और मेरे वीडियो आते रहेंगे इसको like करें subscribe करें और enjoy करें अपनी life में thank you